नमस्कार स्टूडेंट, आज हम Sanskrit में फर्स्ट चैप्टर करेंगे जिसका नाम है मम अंगानी यानी कि my body parts. इधर आपको एक पिक्चर दिया गया है, हाँ, नोटबुक में आपकी टेक्स्ट बुक आपको मिल गई है। आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन करके रखना तो अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे पूरा एक बॉडी का चित्र दिया है, उसमें देखो एरो किया है, आपकी बुक में अच्छे से दिखाई देगा होगा। तो एरो में सब Sanskrit के नाम दिए हैं और मैंने उसके साथ इंग्लिश में नाम लिखे हैं। फिर भी यहाँ से मैं Sanskrit में नाम भी बोलती हूँ और उसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन करती हूँ विथ स्पेलिंग। आपको हाथ में पेंसिल लेकर बैठना है और मैं जो स्पेलिंग के साथ नाम बोल रही हूँ वो आपको इसमें लिखना है और साथ में आपको नोटबुक में भी ये पिक्चर भी ड्रॉ करना है और ऐसे आपको नाम भी लिखना है। ठीक है, सबसे पहले मैंने आपको ये बता दिया कि ये लेसन आपको कैसे करना है। Sanskrit की नोट में आपको ये पिक्चर ड्रॉ करना है, या तो जेरोक्स कराओगे तो भी चलेगा, ड्रॉ करोगे तो भी अच्छा रहेगा। फिर इसमें जैसे एरो के साथ Sanskrit में और इंग्लिश में नाम है, वैसे ही आपको Sanskrit और इंग्लिश में नाम लिखने होंगे। Is it clear? तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे ऐसे दिया है दंता, हम्म, जैसे दांत का चित्र है, तो दंता यानी कि टीथ, तो टीथ का स्पेलिंग होगा T double E T H, हाँ, T double E T H. नीचे है ओष्ठ, ओष्ठ यानी कि होठ, આપણે ગુજરાતીમાં જેને કહીએ, इंग्लिश में उसको लिप बोलते हैं, तो एल आई पी लिप। अभी राइट साइड पे फेस का चित्र है, जीभ है, तो Sanskrit में जीभ को जिह्वा बोलते हैं और इंग्लिश में उसको टंग बोलते हैं। तो जिह्वा और टंग, टंग का स्पेलिंग होगा T O N G U E, T O N G U E. अभी यहाँ से ऊपर से, अभी इस चित्र में सबसे पहले ऊपर है ललाटम। देखो यहाँ एरो है, हाँ, ललाटम यानी कि फोरहेड, ગુજરાતીમાં આપણે જેને કપાળ કહીએ, हाँ, तो ललाटम यानी फोरहेड, तो फोरहेड का स्पेलिंग होगा F O R E H E A D. Repeat करती हूँ, F O R E H E A D. उसके सामने है केशाहा यानी कि बाल, तो इसको इंग्लिश में हेयर कर कहते हैं, तो एच ए आई आर।
फिर लेफ्ट साइड में है नेत्रम, एरो आँख की ओर है तो नेत्रम यानी कि इंग्लिश में उसको आई बोलते हैं, तो ई वाई ई। अभी राइट साइड है कर्ण, यानी कि कान की ओर है, तो कान कान को इंग्लिश में ईयर बोलते हैं, तो इसका स्पेलिंग होगा ई ए आर। नेत्रम के नीचे नासिका, हम्म, तो देखो एरो है नाक की ओर जा रहा है, तो ना Sanskrit में नाक को नासिका कहते हैं और इंग्लिश में उसको नोज कहते हैं, तो इसका स्पेलिंग होगा एन ओ एस ई। इसके नीचे है मुखम, यानी कि फेस पूरा, हाँ पूरे, देखो याद रखना मुखम यानी कि पूरा फेस है, तो Sanskrit में मुखम और इंग्लिश में इसको फेस कहते हैं। इसका स्पेलिंग होगा एफ ए सी ई। नीचे है ग्रीवा, गुजराती में આપણે જેને गर्दन गला, हिंदी में गला कहते हैं, तो उसको Sanskrit में ग्रीवा कहते हैं और उसको इंग्लिश में नेक, एन ई सी के, हाँ N E C K. Left side है वक्ष, यानी कि छाती, हम हिंदी में जिसको छाती बोलते हैं, Sanskrit में वक्ष बोलते हैं और गुजरात सॉरी इंग्लिश में इसको chest, C H E S T, chest. अब राइट साइड पे है हस्त, हस्त मतलब यहाँ पे जो आर्म, ए आर एम, इसका स्पेलिंग क्या होगा, ए आर एम। अभी लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ एरो दिखाई देता है उदरम, हम्म, उसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, उदरम यानी कि स्टमक, तो इसका स्पेलिंग होगा S T O M A C H. वापस से रिपीट करती हूँ, S T O M A C H. अभी राइट साइड में आपको दिखाई देता है कि हाथ है, फिर उसके सामने एरो किया है, तो करतलम यानी कि हिंदी में हम जिसको हथेली बोलते हैं, Sanskrit में उसको करतलम बोलते हैं और इंग्लिश में इसको पाल्म बोलते हैं, तो पी ए एल एम क्या होगा इसका स्पेलिंग, पी ए एल एम। फिर नीचे की साइड में लेफ्ट साइड है पाद, पाद यानी कि जो यहाँ पे आप एरो दिख रहे हैं तो लेग होता है वैसे तो, हम्म, तो पादह यानी कि एल ई जी लेग। और लेफ्ट राइट साइड में नीचे जो हमारे पैर है जहाँ पे उंगलियां है उसको चरण बोलते हैं हिंदी में, हिंदी में भी चरण बोलते हैं और Sanskrit में भी चरण, बट इंग्लिश में इसको फुट बोलते हैं, तो एफ डबल ओ टी।
आया समझ में? तो ये था हमारा फर्स्ट चैप्टर। ये आपको write in English and write in Sanskrit में पूछा जा सकता है। हाँ, आपको स्टमक का स्पेलिंग दिया होगा तो आपको स्टमक का संस्कृत लिखना होगा। अगर करतलम लिखा होगा तो उसके बदले में आपको प्लाम लिखना होगा। मतलब write in English, write in Sanskrit में ये आपको वर्ड मीनिंग में भी पूछे जा सकते हैं। वापस से रिपीट करती हूँ कि ये पूरा आपको ड्रॉ करके आपकी नोटबुक में लिखना है। हाँ, कंपलसरी लिखना है। पीछे भी एक्सरसाइज है आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर टू पे, वो भी आपको एक्सरसाइज पूरी करनी होगी। ठीक है, तो ये वीडियो यहाँ पे पूरा होता है। अस्तु।